साथियों मैं आ गया हुए घटना चक्र की यह चौथी प्रेक्टिस सेट लेकर आपका जो एक्जाम होने वाला है ROARO Prelims 2024 में उसी के लिए मेरे भाई यह सामान हिंदी का यह घटना चक्र का यह चौथा प्रेक्टिस सेट है इसके पहले मेरे भाई हम लोग घटना चकर की तीन प्रैक्टिस सेट कर लिए हैं तीन जीएस की तीन सामान हिंदी की आज की हमारी जो प्रैक्टिस सेट है यह सामान हिंदी का चौथा प्रैक्टिस सेट है साथियों बहुत ही बहतरिन घटना चक्र ये practice बहुत ही बहतरिन होता है अगर आप इसे नहीं पढ़े हैं या नहीं पढ़ रहे हैं घटना चक्र जैसी महत्पूर बिश्वसनी और बड़ी संस्था का ये content तो आप समझ लेजे अपने आपको धोखा दे रहे हैं अपने पैर म संस्थाए होती हैं हम वही content लाकर आप सबके सामने बहुत ही बेहतरिन ढंक से उसका जो है describe करते हैं साथियों हमारा मंच छोटा हो सकता है हमारे videos के view कम हो सकते हैं हमारे subscriber कम हो सकते हैं क्योंकि आज का ये बहुत अच्छा प्रचलन चला है मेरे भाई जो मंच जीतना ज्या किसी का बुराई नहीं कर सकता लेकिन आप लोग देख लिजिए अगर हमारी बात विश्वासन हो बहुत से बड़े-बड़े मंच पर आप सबको पढ़ाया जाता है किस तरह से आप सबको बेवकूफ बनाया जाता है क्यों वही आलू-लालू टाइप के वही जो घिसा-पी वही अपने यहां टाइप करवा कर बड़े-बड़े मंचों पर वही पढ़ा रहे हैं साथियों उससे हमारा काम नहीं पढ़ेगा हमें सबसे पहले जो बड़ी महत्पुड और विश्वसनी संस्थाएं हैं जो प्रमाड़ी चीजे हैं हमें उन पर ध्यान दोहना होगा उन इसे परशन है जो इनहीं रिपीटेशन के अधार पर कुछ नए परशन बना कर डाला है जिनके आपके एक्जाम में टकराने का यह चांस ज्यादा है तो ऐसे प्रमाड़ी चीजों को पढ़ना आपके लिए बहुत ही लावदायक सिद्ध होगा आपके आने वाले एक्जाम आरो यारो में तो चले हम लोग बिना समय गमाय हम लोग देखते हैं पहला परशन क्या कह रहा है मेरे भाई साथी यह समान हिंदी का घटना चक्र का हमारा यह प्रैक्टिस सेट आगे हम लोग देखे हैं पहला परशन क्या कह रहा है बिलोम से संबंदित है आप सबको पता ह होगा जो समान हिंदी का question आप से पूछा जाएगा वो दस ये ये हर इच्छ topic होते हैं और हर एक topic से 10 प्रशन आते हैं कुल 6 question आते हैं तो पहला हमारा 10 प्रशन बिलोम से संबंदित होगा तुम लोग देखते हैं क्या है किस बिकल्ब में सही बिलोम युग्म नहीं है यानी 4 जोड़े दिए हैं मेरे भाई और करा रहा है कौँ सा जोड़ा गलत है उसे आपको पताना है तो साथियों हमारा ये दिखे यहां लिखा है आतूर अनातूर ये तो सही है ये वाला सही है आर्ष का अनार्ष होता है यहां मेरे भाही आशीश अभिशाप आशीश मतलब आशीरवाद अभिशाप मतलब यह एक तरह से शराप यह भी सही है गलती मेरे भाही यहां है बी वाले में अनुजीवी परजीवी परजीवी मतलब मेरे भाही जो दूसरों के सहारे जीता है, और अनुजीवी मतलब उसी का पर्यवाची है, तो यहीं गड़वड़ी है, अनुजीवी, पर्जीवी, दोनों का एक ही मतलब है, इसका अगर बिलोव लिखना चाहें तो आत्म निर्भर होगा, आत्म निर्भर, तो याद रखिये यह दोनों पर्यावाची हैं जबकि बिलोम नहीं है तो इसलिए गलत था, आगे देखें हम लोग हमें सबसे पहले ध्यान ये चीज़ देना होगा मेरे भाई कि हमसे क्या पूछ रहा है, सही पूछ रहा है गलत पूछ रहा है, तो देखें अहां दूसरे में, उदय और बिस्वास पर हम आपकी कोशिस करेंगे खरे उतरे हैं, साथियों तीसरा क्या कह रहा है किस विकल्प में सही बिलोम जोड़े हैं, सही बिलोम युगम हैं तो चार आप्शन में जो सही जोड़ा होगा, उसी को हमें बताना है मेरे भाई, बहुत बेहतरी चीजे है देखें, करून निष्ठूर, एकदम सही यही वाला सही है करून का उल्टा मेरे भाई, निष्ठूर होता है यही वाला सही है, और बाकी सब गलत है क्यों? क्योंकि आस्तिक का मेरे भाई, यहां अधार्मिक दे दिया आस्तिक का अनास्तिक होता है क्या अनास्तिक तो आप लोग समझ जाएगा यहां सुदूर का बिस्तार दे दिया मेरे भाई सुदूर का सन्निकट होगा सन्निकट यहां इसलिए गड़बढ़ हो गया संकल्प का मेरे भाई यहां अकल्प दे दिया तो आपकी जो पढ़ने की productivity होगी मेरे भाई वो चार गुना बढ़ जाएगी ये होती है अच्छे description की बाते हैं तो देखते हैं शौथा प्रशन बहुत ही बेहतरीन प्रशन है क्या कह रहा है मेरे भाई कह रहा है चिरंतन चिरंतन सब्द का बिलोम निमलिखित में से कौन जो हमेशा रहने वाला हो जो कभी खतम नहों आप लोग चीत ध्यान दिये होंगे जो आपके घर शादी आता है सादी के काड में जिस लड़के की सादी होता है तो उस लड़के के नाम के आगे चिरंजु फलाना कुमार फलाना ऐसे करके लिखा रहता है इस चिरंजु का मत जाएगा नशवर यानि जो खतम होने वाला है तो option number D चिरंजु का या चिरंचन का option number D हो जाएगा नशवर आगे देखे हम लोग 5 में का 5 करया है मेरे भाई ध्वहंस का बिलोम क्या होगा मेरे भाई ध्वहंस का एक समानार्थी सब्द है यानि पर्यावाची सब्द होता ह यह दोनों तो एकई सब्द हैं तो ए तो होगा नहीं क्योंकि विलोम हमें पूछ बताना है अब इसका ध्वन्स का मेरे भाई यह उल्टा क्या हो जाएगा? निर्माड अगे हम लोग बढ़ें ध्वन्स का निर्माड आगे चलते हैं क्या लिखा है मेरे भाई देखते हैं पुरशकार पुरशकार का बिलोम सब्द क्या है तो आप सबको पता है आप अच्छा काम करेंगे तो आपको पुरशकार मिलेगा और अगर गलत काम करेंगे तो आपको दंड मिलेगा option number B पुरसकार का दंड हो जाएगा यहाँ पर अब इसको अगर बात कर लें कृपा का उल्टा कोप होता है कोप होता है और यहाँ पर पुरसकार का ये आसिरवाद तो होगा नहीं पुरसकार का दंड option number 20 का उत्तर है आगे हम लोग बढ़ें सातवे में निम्ण में से बिलोम सब्दों का एक सही युगम है चार option दिये हैं एक जोड़ा सही है उसी सही जोड़े को हमें बताना है जो इसमें सही मिलान हो मेरे भाई तो देखें आपत्ति बीपत्ति तो मेरे भाई यहाँ पर ये गलत दे दिया है यह बिपत्ती का संपत्ती होता है, आपत्ती नहीं होता है, यहाँ पर यह संपत्ती होना चाहिए, संपत्ती का उल्टा बिपत्ती होता, यह तो सही हो गया, यहाँ पर देखें, अवर्षन, अनावर्षन, यह भी मेरे भाई गलत दे दिया है, आवर्षन, अवर्षन नहीं, आवर्षड होना चाहिए था, तो ए भी गलत दे दिया है यहां पर, option number B में, गणतंत्र जनतंत्र तो दोनों यह कही मतलब है मेरे भाई, तो ए भी जो है, गलत है, उल्टा नहीं है, हमें उल्टा बताने कोज में बिलोम है, आपत्ति, अनापत्ति, तो यहां पर हमें जो दिय है, सात्वे में, यह option number D सही है, आपत्ति का अनापत्ति भी होता है, अब देखते हैं हम लोग, आठवा परशन, क्या कह रहा है मेरे भाई, आठवे में, कह रहा है, निमललिखित में से, गलत बिलोम सब्द का चैन करना है, नीचे चार आपसंद दिये गए हैं, चार जोडे इन जोडों में से किसमें गलत जोडा, किसमें गलत बिलोम दिया है, उसको बताना है, देखें, हम लोग अगर पहला पढ़ते हैं, तो प्रवेश का नवेश दे दिया है, मेरे भाई, अगर आप लोग कही जाते हैं मौल में या मंदिर में, तो आप प्रवेश का निकास लि निम्न लिखित में से कौन सा बिलोम योगम तुरूटी पूर्ड है ये चार बिलोम सब्द और बिलोम का जोड़ा दिया हुआ है इन जोड़ों में कौन सा बिलोम जोड़ा सही मतलब गलत दिया है गलत जोड़ा मिला हुआ उसी को बताना है तो यहां पर मेरे भाई हमें दिय विसका मतलब गलत पूछा था तो गलत यही था हमारा या व बाकि सब अपने जगह पर सहीरे है टेजस्वी का निश्तेज शुरोटा का वक्ता हो जाता है आर्ध का अनार्ध सब अपने जगह पर Nanh ठीक हैं गलत यही तो देखें यहाँ पर तो तुच्छ का महान होता है यह सही है I ci जगह पर नश्वर का शाशुवत यानि जो कभी क्षे खत्वर नहीं होगा ये शाश्वत जो खत्म होने association नश्वर यहीं सहीह है विसिश्च का आसिश्च दस्में मेरे भाई यही गलत है क्यों विसिश्ट का आसिश्च नहीं होगा विश मतलब जैसे इस पेसल और इसका मतलब अगर उल्टा देखें तो सामान यह strict कि जगार यह सामान यहां से 20-10 परश्ण हमारे पर्यवाची के होंगे तो यहां पर हम से पूछ रहा है कि बिकल्पों में चंचरीक सब्द का पर्यवाची बताई यह मेरे भाई चंचरीक जो होता है भावरा का पर्यवाची होता है ब्रहमर ये भावरा हो जाएगा चंचलिक सब्द का पर्यावाची भावरा होता है इसके और अगर बात करें जैसे अली, सटपड, मधुकर, मिलिंद, ये सब इसके पर्यावाची और होते हैं भावरे के आगे हम लोग देखें बारहमे में दुर्गा का पर्यावाची है दुर्गा का पर्यावाची इसमें से क्या है मेरे भावरे ये भारती तो ये सरसोती का पर्यावाची होता है और ये जो जोत्सना लिखा है मेरे भावरे ये जोत्सना तो चांदनी का होता है तो ये यहाँ प किसका पर्यावाची है ये लिखा है तो मेरे भाई महाश्वेता ये होता है सरसुती का पर्यावाची option number B ये सरसुती का पर्यावाची इसमें और हम लोग जैसे वीडा पाड़ी हाथ में उनके वीडा रहता है वीडा पाड़ी कह सकते हैं शारदा भारती ये सब जो होते हैं सरसुती के पर्यावाची होते हैं आगे चले नेखें हम लोग 14 में सभी के सभी प्रशन मेरे भाई बहुत ही महत्तपूर्ड है इसको हमें बहुत ही अच्छे से अगर हम लोग प्रैक्टिस किये रहेंगे तो हमारा पच्छपन तो आही सकता है अगर आप अपने से अगर इस प्रशन को पचास पा ले रहे हैं इसमें से आप जानिए आपका पांसाथ नंबर ज्यादा ही आएगा इजाम में क्योंकि ये थोड़ा एडवांस वर्जन में है चौदा हमा देखें या तुधान या तुधान का पर्यवाची क्या है या तुधान का पर्यवाची मेरे भाई या तुधान मतलब ये राच्छस होता है आगे देखें पंद्रहवे में, कौन सा सब्द सूर का पर्यावाची नहीं है, सूर का पर्यावाची मेरे भाई बताना है, कौन सा नहीं है, तो सूर के पर्यावाची में मारतंड भी आता है, मरीची भी आता है, पतंग भी आता है, मेरे भाई केशरी नहीं आता है, केशरी ज रब्द नहीं है, नीचे कौन सा इस्तरी का पर्यवाची नहीं है, उससे हमें बताना है, इस्तरी का पर्यवाची, तो साथियों तरुणी भी इस्तरी का पर्यवाची होता है, प्रमदा भी पर्यवाची इस्तरी में होता है, ललना भी होता है, रमडी भी होता है, यहां जो ल अलिम्ने लिखी तुमे से कौनसा सब्द हवा का पर्यवाची नहीं है यहाँ अरल और नल्नमानुत्व यह आग का पर्यवाची है अर अल निल में लोग ज्यादा कन्फ्यूज होते हैं तो अनिल मतलब हवा होता है और अनल . . अनल का का मतलब क्या है अनल का मतलब हो जाएगा आग, तो हवा के पर्यावाची में अनिल आएगा, मारूत आएगा, पवन आएगा, ये सब आएगे, लेकिन अनल आग का पर्यावाची है, आगे बढ़ें, इसमें मेरे भाई, कर रहा है, पर्यावाची सब्दों का कौन सा समू सही नहीं है, तो पर आट, शाला, विद्याले, इसकूल, ये सब तो इसकूल के पर्यावाची हैं, बिल्कुल सही, नारी, महिला, आवरत, ये सब भी इस्परी के पर्यावाची, ये भी सही है अपनी जगह पे, लेकिन हमें गलत बताना है, पहाड, परवत, पुस्तक, देख लिए एक में कौन सा पर्यावाची सब्द नहीं है, तो नहीं पर आप लोग जरूर दीजिए, बहुत सिलोओं का परश्ण इसलिए गलत हो जाता है, वो नहीं को नहीं देख पाते हैं, तो मेरे भाई यहाँ पर क्या है, मौर कलापी, यहाँ क्या है, उनिशों में मौर कलापी, ये सब पर्यवाची है, मोर का मुकुंद विश्डूप ये भी पर्यवाची है, तो यहां देखें मार अनंग, ये जो मनोहर का पर्यवाची ये सब भी आ जाएंगे सुंदर का ये मिरिगधर अरकजा ये पर्यवाची नहीं है आपस में उनिशवा का ये हमारा गलत हो जाए मिरिगधर मेरे भाई चंद्रमा का होता है ये क्या है ये चंद्रमा का और यहां ये अरकजा है अरकजा मेरे भाई आगे हम लोग बढ़ें अब यह हमारा डी हो जाएगा डी गलत दिया है क्योंकि यहाँ चंद्रमा एक तरफ होगे यह पर्यवाची नहीं है बीसवा में हम लोग देखें निम्न बिकल्पों में से कौन सा पर्यवाची की द्रिष्ट से सही नहीं है तो तीन सही है एक गलत है उसी को हमें बताना है तो देखें मैं पहला ही यहाँ पर हमें मिल गया रसाल मेरे भाई आम का पर्यावाची है और तामरस जो है ये कमल का पर्यावाची है तो इसका मतलब ये गलत है तो option number एक गलत दिया है और बाकी सभी राजा का मही रात्री आमिनी, ब्योम अंतरिच ये सब सई हैं पनी जगापे लेकिन हमसे गलत पूछा तो गलत ये था आगे देखें हम लोग अब अब देखें हमारा अनेक सब्दों का एक सब्द आ गया है अनेक सब्दों के लिए एक सब्द बताना है तो पहला हमें दिया है जिसकी आशा न की गई हो इतना बड़ा सब्द है, इसको एक सब्द में क्या कहेंगे, जिसकी आशन न की गई हो मेरे भाई, उसे अप्रत्याशित बोला जाता है, option number B बोला जाता है, इसे अप्रत्याशित, तो आशा तीत मतलब यह जो एक और दिया है आशा तीत, आशा तीत का मतलब होता है मेरे बहुत भरा हुआ है, उसे अशा तीत कहा जाता है, और यहाँ पर यह मफिलाल हमारा यह, जिसकी आशन न की गई हो अब प्रत्याशित हो जाएगा, आशा में, जिस इस्तरी के पुत्र और पती न हो, इसकी लिए एक वाक में आप इसे क्या कहेंगे, यहाँ पर अबला, चार सब्द दिये हैं, इन ही चारों सब्दों में हमें बताना है, तो मेरे भाई उसे अबीरा कहा जाता है, कोई भी इस्तरी के पत्ती और पुत्र न हो, तो उसे अबीरा कहा जाता है, यहाँ जो अबला दिया है मेरे भाई, कुछ लोग यहाँ भी कंफ्यूज हो जाएंग और जो प्रमार से सिद्ध हो जाता है उसे हम लोग प्रमय बोलते हैं, तो option number B हो जाएगा हमारा अप्रमय, 23 का B, देखें, 24 में, जो छाती के बल पर गमन करता है, उसे क्या बोला जाता है, तो मेरे भाई, जो छाती के बल पर चलता है, उसे हम लोग उरग कहते हैं, option number B, और जो पेट के बल पर चलता है, यहां आप लोग confused हो जाएंगे, उसे उदर बोलते हैं, उदर, तो यहां confusion न होईएगा आप, यह है, आगे देखें लोग, 25 में, वह भाई जो अन्य माता से उत्पन हुआ हो, वह भाई जो अन्य माता से उत्पन हुआ हो, उसे क्या करते हैं, तो यहां पर सब लोग पढ़े होंगे, जो confusion है, यहां अन्योदर, सहोदर, सहोदर मेरे भाई, जो अपने ही माता से उत्पन हुए भाई हैं, उनको सहोदर बोला जाता है, और वो भाई जैसे सवतेला भाई हो गया, जो दो भाई हैं, लेकिन वो अलग-अलग माता से दिये गए वाक्यांस के लिए एक शब्द क्या होगा, पहाड का निचला भाग, पहाड का निचला भाग पूछ रहा है मेरे भाई, तो पहाड का निचला भाग उपत्यका होता है, option number D, आप लोग देख रहे हैं, उपत्यका, उपत्यका, और पहाड का जो उपर ही भाग हो 27 में जल में रहने वाला प्राड़ी जो प्राड़ी जल में रहता है उसे क्या कहा जाता है तो जल में रहने वाला प्राड़ी यहां पर लोग जो confusion है यहां जलज, जलनिधी, जलधर, जलचर यह चार आपसंदिये हैं जल में रहने वाला प्राड़ी जो जल में रहने वाला जी होता है उसे जलचर बोला जाता है जलचर और जलज क्या होता है जल में उत्पन होने वाले जो पेड़ पाउधे होते हैं उन्हें लोग जलचर बोलते हैं 27 में का यह हो जाएगा तो यहां पर confusion न होएगा तो जल में जन्म लेने वाला जो होता है उसे जलज बोला जाता है तो फिरहाल जल में रहने वाले प्राड़ी का जलचर 28 में खाने की इच्छा के लिए खाने की इच्छा के लिए एक सब्द क्या होगा मेरे भाई यहाँ लिपसा, बुभुच्छा, बुभुच्छा, जिगीसा तो option number B हो जाएगा मेरे भाई बुभुच्छा खाने की इच्छा क्या हो जाती है? एक सब्द में बुभुच्छा 28 में का B देखें 29 में क्या कह रहा है? मोच की कामना करने वाला वाक्यांश के लिए एक सब्द क्या होगा? जो मुच की कामना करता हो उसके लिए एक सब्द में क्या कहेंगे मेरे भाई? मोच्छू मोच्छू यहाँ कई तरह से लिखा है तो लोग कन्फ्यूज होंगे, यहाँ होंगे, यहाँ तो सब किसमें ये ये वाला मुपुचो जिसमें छोटा O लगा है option number C हो जाएगा हमारा 29 में का C 30 में देखे हम लोग क्या है जो बहुत ही मंद गती से कार करता हो यानि जो बहुत ही धीरे धीरे कार करता हो मंद गती से कार करता हो उसके लिए एक शब्द में हम क्या कहेंगे कान्हा सब्द है कान्हा अर्ध तत्सम है मेरे भाई कान्हा क्या है अब हमारा 31 से तत्सम तत्भो वाला आ गया तो तत्सम तत्भो आप लोग को जानते ही है जो संस्किस से सीधे हिंदी में आ गए सब्द वो तत्सम होते हैं और जो सब संस्की से हिंदी माकर थोड़ा मोडिफाइड हो गए वो तत्भव होते हैं तो यहां कान्हा अर्ध तत्सम है इसका पूर्ध तर्धम मेरे भाई क्रिश्ण होता है तो यह आप लोग याद रखिए आप्शन नंबर सी हो जाएगा 31 गांव देखें 32 में क्या लिखा है निम ने लिखी सब्दों में से कौन सा तत्सम सब्द तत्सम सब्द नहीं है यानि यहां पर एक तत्सम नहीं है और तीन जो है तत्सम है तो जो तत्सम नहीं है मेरे भाई उसी को हमें पकड़ लेना है तो मेरे भई यहां नेह, देखे कुश्रम भी तत्सम है, भूशी का भी तत्सम है, वंस भी तत्सम है, यहां जो नेह लिखा है यह तत्सम मेरे भई सनेह होता है तो ये हमारा उतर हो जाएगा आप्शन नमबर डी यह तत्सम नहीं है 32 में का आगे चला जाए 32 में देख लेते हैं निमने लिखित में से कौन सा सब्द कौन सा तत्भाव सब्द है तो तत्भाव बताना है तीन तत्सम है उन्हें छोड़ देना है और जो तत्भाव है उसी को बताना है तो यहां देखे हम लोग पहले ही दीख रहा है हम लोगों को पंख पंख जो है मेरे भाई यही तत्वो है option number a हमारा यह उत्तर हो जाएगा यह तत्वो इसका मेरे भाई का तत्सम पता करना ता है तो इसका तत्धम पच्छ होता है क्या पच्छ option number a हो जाएगा और बाकी सभी जो है यह तत्सम है आगे देखा जाए, 34 में, निम्नलिखित में से राखी का तत्सम है, तो मेरे भाई, राखी का तत्सम मेरे रच्छा भी होता है, रच्छी का भी होता है, रच्छा सुत्र भी होता है, ये तीन के तीनों राखी सब्द के तत्सम कहे जाते हैं, option number D हो जाएगा सभी, 35 देखते हैं निमने लिखिस सब्दों में से ततभव सब्द कौन सा है तो ततभव हमें पूछ रहा है मेरे भाई कौन सा ततभव है याद रखिए ततभव सब्द कौन सा है तो दच्छिर तो ततसम है ये तो नहीं होगा ततभव खरजूर ए भी तत्सम है खटवा ए भी जो है तत्सम है घड़ा घड़ा मेरे भाई यही तत्भव है इसका हमें तत्सम पता करना होगा तो यह घड़ हो जाता है 35 का यह D हमारा उत्तर हो जाएगा घड़ा का घड़ आगे देखें हम लो क्या कह रहा है इसमें मेरे भाई कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सब्द ततभव नहीं है तो जो ततभव नहीं है उसी को पताना है हमें तो साथियों देखे यहां काज, कान, आखर, और ये सब्द जो होता है मेरे भाई, ये सब्द ततभव हैं, तीन के तीनों, लेकिन वायू मेरे भाई ये तत्सम है, इसका जो है ये ततभव नहीं है वायू, वायू एक तत्सम है चले हम लोग आगे देखते हैं अगला क्या कह रहा है साइंटीस में साइंटीस में कह रहा है निमने लिखित में से तत्सम तत्भव का जोड़ा कौन सा सही है उसी को हमें बताना है तो साइंटीस में में वही हमें जो सही है उसी को बता देना है तो देखें नच्छत्र का नखत लिग दिया है यहाँ पर यह गड़बड है क्या होना चाहिए मेरे भाई यह नच्छत्र का यह जो नखत लिग दिया है यह गड़बड है गड़बडी कहाँ पर किया है मेरे भाई यह नच्छत्र होना चाहिए था यह यहां जो छह लिख दिया है न, यह नच्छत्र ऐसे रहना चाहिए था, तब सही रहता, नच्छत्र का नखत, तब सही रहता, इसलिए यह गड़बड हो गया, पकवान का, पकवान का यह पकवान लिखा है, तो मेरे भाई यह पकवान होता है, यहां पर यह गड़बड़ ऐसे होता, तब सही रहता, इसलिए ये गरबड हो गया, ये गरिध का गीध लिखा है मेरे भाई, ये भी गरबड लिख दिया, ये गिध जो होता है न, ये ऐसे, ये इसका तत्सम लिखना होगा, तो ये गरिध होना चाहिए था, तब सही रहता, और ये अवश्याय ओस, सही ह उस तदभव है इसका तदसम अवश्या है option number D तो हम लोग देखते हैं question number 38 क्या करा है मेरे भाई करा है कि तदसम से तदभव के रूप में बने सही सब्द सही सब्द आपसे पूछ रहा है सही सब्द को चिन्हित करना है तो मेरे भाई यहाँ पहला हम लोग अगर देखे हैं वत्स का बच्छडा यानि बच्छडा का अगर तदसम पूछे तो वत्स हो जाए इसका मतलब यह सही है उत्तर यही होगा आपका option number E तो यह सब क्यों गडबड है मेरे भाई यही गडबड है यहाँ जो बालग दे दिया है बालग का एक तदसम है इसका तदभव बच्चा हो जाएगा इसका तदभव तो बच्चा हो जाएगा और यहाँ सबद जो दे दिया है यह गडबड है यहाँ पर यह शब्द होना चाहिए था शब्द तद्वसम है और इसका तद्वह सब्द होगा यहाँ पर गोधूल नहीं मेरे भाई गोधूम होगा गोधूम का गेहूम गोधूम तद्वह है इसका तद्वह गेहूम होगा तो इसलिए मेरे भाई सब गड़वड़ी किया था, इसलिए अब ये सही था, आप्षन ये, 39, ततभो से तत्सम बने सही सब्द युग मुको चिन्हित कीजिए, उसको बताना है जो ततभो से तत्सम सही है, तो मेरे भाई हाथ हत्ता, रत्ता रात, नच्चा नाच, पत्ता प होता है, यही सही है, ततभो से तत्सम बना, यही सही है, बाकि सब गलत हैं अपने जगर पर, कैसे गलत हैं अगर हम लोग इसको देखना चाहें, तो रात का मेरे भाई रात्तरी होता है, यहां रत्ता नहीं होगा, यह रात्तरी होगा, यह नाच का मेरे भाई नित्त होता है यह सब याद रखिएगा आप लोग बहुत काम की चीजी बताई जा रही है ऐसा कहीं बताय नहीं जाता है एक-एक सब्द आगे चले हम लोग देखें चालिस में क्या कूश रहा है चालिस मेरे भाई निमलिखित में से किस योग में के सभी सब्द तत्सम है चार जोड़े दिये गए है उन जोड़ों में तत्सम है उनको बताना है यानि दोनों के दोनों तत्सम होने चाहिए तो यहाँ पर देख रहे हैं हम लोग चालिस में मेरे भाई यह सूती ग्री तथा प्रसूती ग्री है दोनों तत्सम सब्द है यह आला देख रहे हैं न, यह दोनों के दोनों तत्सम है, सूती प्रसूती ग्री है, सूती ग्री है मेरे भाई यह क्या होता है, जैसे किसी महिला को बच्चा पैदा होता है और वो जहां उस समय रहती है, तो उसे आम जन की भासा में सौरी बोलते हैं, तो इसी सौरी का तत्स मेरे भाई यह सूती ग्री या प्रसूती ग्री होता है अप्शन नमबर यह हमारा सत्य है और बाकी सब में यह है गलत है तो आगे चले हम लोग आगे देखें अगर क्या है हमारा 41 में देखें हमें क्या कह रहा है देखें 41 में क्या है निमलिखित में से 41 या गया अब हमारा सुध वरतनी वाला सब्द तो कौन सा सब्द असुध है कौन सा गलत लिखा है उसी को हमें बताना है तो यहाँ पर मेरे भाई उज्वल लिखा है उज्वल तो ऐसे ही लिखा जाता है और यहां बिशेष तया लिखा है मेरे भाई यह भी सही लिखा है उच्छवास गलत यह कहां गलत किया है यहां यह हलंत नहीं लगाया ऐसे च्छप लगा दिया होता तो सही हो जाता इसी लिए यह गलत हो गया 42 में निम्नलिकित में से कौन सा सब्द असुद्ध है यानि कौन सा गडबड है, गलत है, उसी को हमें बताना है, कौन सा सब्द गलत है, तो देखें मेरे भाई, कनिष्ठ ये सही है, ऐसी लिखा आता है कनिष्ठ, ये घनिष्ठ, यहां तो एक घनिष्ठ दिया है, इसको छोड़ देते हैं, ये देखें, गलबड़ी है तो इसका मतलब घनिष्ट भी सही है इकठा भी सही है यह जो विशिष्ठ लिखा है यही इसमें गलबड़ी है मेरे भाई क्यों गलबड़ी है कि इसका विशिष्ठ होता है ठ की जगई पे विशिष्ठ लिखा होता तब सही रहता यह वाला आगे देखें, 43 इन में से सुध्वरतनी का सब्द है तो वरतनी की देशटी से सुध्व कौन है, बताना है आपको क्रिशांगिनी क्रिशांगी, क्रिशांगी तो क्रिशांगी इस तरह से लिखा जाता है option number C, ये सही है और बाकी जो क्रिशांगी लिखा है वो कड़ बड़ है वर्तनी की देश्टी से क्वेश्चन नमबर ये क्या है चोगाली समारा बहुत बेहतरिन प्रश्ण क्या करा है कि असुद्ध वर्तनी वाला सब्द चुनिए जो गलत है उसे चुनना है तो देखें मेरे भाई ये प्रज्वलित ऐसे ही लिखा जाता है प्रज्वल भी ऐसे लिखा जाता है ये समुज्वल ऐसे लिखा जाता है ये सब सही है कन्फूजन यहां आपको दे दिया है दोनों इसी टाइप में दे दिया है लोगों को लग जाएगा खाईनी दोनों में से एक उत्तर है कौन है तो मेरे भाई ये समूजल ये वाला सही है और जबकि ये D वाला ये गड़ बढ़ है तो option number D हमारा ये उत्तर हो जाएगा option number D चले हम लोग आगे देखते हैं निम्न में से सुध्वाक का चैन करना है जो वाक के सुध्व है उसी का चैन करना है तो हम लोग पहला अगर पढ़ते हैं पहला पढ़ते हैं देखते हैं इस पर क्या है श्यामा ने माला गूध ली तो मेरे भाई माला गूध नहीं गूधा जाता है तो ये हमें यहाँ पर गड़बड़ी कर दिया है यहां पर माला वाले में तो माला गूंथ यहां पर गूंथ होना थ से थन यह वाला तो इसलिए यहां गड़बड़ी हो गया यहां अशोभनी वातावरन घीरा है तो वातावरन जब आ गया तो घीरा लगाने जरूरत ही नहीं इसलिए यह गड़बड हो गया खबर सुनकर मैं बिस्मित हो गया तो option number C यही सही है इसमें कुछ गड़बड़ी नहीं लग रहा है 45 वाले में तो यही सही है तो अब यहाँ चौथे में क्या गड़बड़ी है मैं आप सब का धन्यवात करता हूँ धन्यवात करता नहीं मेरे भाई दिया जाता है तो यह गड़बड़ है तो option number C सही है इस तरह से पहचाना जाता है हमने लिखी तो वाक्यों में से कौन सा वाक अशुद है कौन सा गड़बड है उसे हमें बताना है तो देखें जो गड़बड है उसे हमें बताना है कौन सा गड़बड है तो पहला हम लोग पढ़ है सास्त्री जी के मृत्त्यू से हमें बड़ा खेद हुआ है मेरे भाई यहीं गड़बड़ी है यहीं हमने पकड़ा गया यह खेद नहीं यह इनसे दूख होता है यहाँ पर किसी कोई बृत्यू होती है तो खेद नहीं यहाँ दूख होता है आप लोग इस स्टेशन पर जाते हैं तो ट्रेन लेट हो जाते ही तो खेद कर देता है तो जिसे कोई छोटी मोटी मिश्टेख हो जाते ही तो उसके लिए खेद लगाया जाता है यही गड़बड है और सब अपनी जगह पे सही हैं यह वाले तो हमें आप पढ़ना नहीं है अपना समय बचा कर आगे निकलना है 47 में निमलेखित में से सुद्धवाक को चैन करना है जो सही है तो सुद्धवाक कौन है मेरे भाई तो यह देख रहे हैं गौतमीर इसी की पतनी का नाम अहिल्या था तो यहां पर मेरे भाई अहिल्या यह नाम नहीं होता है यह लोगों को बोल चाल भासा में होता है लेकिन इसका सही रूप्त अहल्या होता है आप्शन नमबर यह तो गलत हो गया अब हमें देखें क्या राजिव नीरपराधी है तो में रहाई नीरपराधी नहीं नीरपराध होता है ये इकमातरा नहीं लगना चाहिए धापया इसलिए ये भी गड़बड हो गया अब देखें हमारा क्या है यहां 47 में का अंगद रावड समवाद परकास पर डालिए तो यहां समवाद नहीं होता है मेरे भाई समवाद ऐसे होता है इसका मतलब ये तीनों गड़ पड़ोगें तो चौथा अपने आप सही होगा क्योंकि चार में सी एक सही होगा अगणी प्रज़लित हो रही है ति ये सही है 48 में देख ले निमलिकित में से सुद्ध वाको को हमें छाटना है कौन सा वाक के सुद्ध है 48 वाले में तो मेरे भाई यहाँ पर रेखा ने भोजन कर ली है रेखा ने भोजन कर ली है रेखा भोजन कर ली है रेखा भोजन किया रेखाने भोजन किया रहा है और तालिस का ये डी सत्य है सबसे सही और सब में मिश्टेक है पढ़ने पर ही लग जाएगा कौन सही है कौन गलत तो हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नमबर उन्चास बहुत बढ़िया क्या कह रहा है नमलेखित में से सुधवाक का चैन करना है तो बंदूक एक उपयोगी सस्त्र है यस मेरे भाई यही सही है इसमें कहीं गड़बड़ी नहीं लग रहा है यह सही है और यह दिये हुए आपसर में यह सत्र है यहाँ पर देखें स्री किष्ण के अनेको नाम है तो अनेको नहीं मेरे भाई अनेक होता है इसलिए यह गड़बड हमारी सौभाग्योवती कन्या तो मेरे भाई सौभाग्योवती नहीं होता है कन्या के लिए यह सौभाग्योवती सब्द नहीं होता है आप लोग जानते होंगे इसमें तो इसमें और क्या होता है जिसे हम लोग अगर कहीं देखते होंगे तो यहाँ पर नहीं हो जाए जिसे तो हम लोग question number 49 देखते हैं क्या है निमनलिखित में से सुध्धवाक का चैन करना है सुध्वाक के तो यहाँ पर देखें पहले हमें दिया है बंदूक का एक उपयोगी सस्त्र है तो यहाँ मेरे भाई बंदूक एक सस्त्र में गिना जाता है अस्त्र में नहीं यह हमारा option number A सत्य हो जाएगा अब यह सब गड़बढ है बी क्यों गड़बढ है स्रीकिष्व के अनेको नाम दिया है तो अनेको नहीं यहाँ अनेक होता है मेरे भाई इसलिए यह गड़बढ हो गया हमारी सौभाग्योवति करन्या का विवा होने जा रहा है तो यहाँ प तो यहाँ पर हमारा क्योवल option A सही है देखें निमलिखित मिस्र वाक्यों में से कौन सा विशेशन उप वाक्य है तो हमारा पशासवय में क्या करा है मेरे भाई करा है कि निमलिखित में से सुध्वाक कौन सा है तो सही वाक्यों मेरे भाई पहला अगर हम लोग यहाँ पढ़ें option number A तो मैं आपका दर्शन करने आया हूँ मेरे भाई यह गलत है दर्शन एक plural होता है तो मैं आपके दर्शन करने आया हो तो यह हो जाना चाहिए इस बात के कहने में किसी को संकोच नहोगा यह भी गलत है देख रहे हैं आप लोग पढ़ने से ही और यहाँ पर जो मैं अपनी बात कहने के लिए तैयार हूँ यह सही है इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है यही सही है तो यहाँ पर बता देना आगे देखें हैं मुग अब 51 में 51 से हमारा विशेस विशेषण से मेरे भाई बिशेषण बोला जाता है आप सब को पता है और जो सब्द किसी दूसरे सब्द की बिसेस्ता बताते हैं उन्हें बिशेशन कहा जाता है जैसे गाय काली है तो काला ये जो गाय की बिसेस्ता बता रहा है तो काला बिशेशन हो गया और काला जो है गाय के बारे बता रहा है तो गाय बिसेस्ता हो गई प्रयास, उसा, सुयोग, तो मेरे भाई, आप लोग देखेंगे, लिखा रहता है कि आपका नाम सुरडी मच्छों में लिखा जाएगा, तो अच्छर में प्रयोग हो सकता है, सुयोग में प्रयोग हो सकता है, उसा में, प्रयास में नहीं प्रयोग हो सकता है, प्रयास में मेर तो आपको में कितने बिशेषण है इतना बड़ा एक सब्द दे दिया है आपको sentence बहुतिक और नश्वर जगत में दैवी प्रकोप अप्रत्याशित घटना नहीं है तो इसमें आपको बताना है कितने बिशेषण है तो मेरे भाई इसमें बिशेषण के बारें पूछ रहा है तो हमें पता है जो सब विशेषण बताने वाले हैं वही विशेषण होंगे तो कौन सा होगा मेरे भाई हमारा इसमें हम लोग अगर पढ़ेंगे तब ही हम लोग को समझ में आएगा देखें ये बावन वाले में क्या हमसे पूछा जा रहा है देखें भावतिक और प्रत्यासित घटना कैसी घटना अप्रत्यासित ये चार विशेषण को सब हो गए हमारे पास तो आप्शन नंबर डी हमारा उत्तर हो जाएगा तो इस तरह से आप लोग जो सब विशेषण बता रहे हैं वही विशेषण हो जाएंगे प्रयोग के अधार पर अज्यान सब्द होगा तो अज्यान सब्द मेरे भाई क्या होगा प्रयोग के अधार पर केवल विशेषण केवल विशेषण विशेषण दोनों क्या क्या हो सकते हैं तो मेरे भाई विशेषण और अज्यान सब्द जो है वो विशेषण और विशे करम वाचक मतलब मेरे भाई जो करम से आता है और उसे करम वाचक विश्यषड कहते हैं तो तीसरा यहां जैसे पहला दूसरा तीसरा चौथा पाचवाई सब करम वाचक हैं तीन जहां गड़ना वाचक हो गिनने वाली बात आए वहां यह हो जाएगा दो यह भी है तीगुना यह मतलब जहां मल्टिप्लेशेशन की बात आए तीगुना चौगुना पांच गुना वहां पर आप विश्यषण वाचक हो जाता है तो यहां फिलाहाल करम वाचक में हमारा डी हो जाएगा आप लोग देख रहे हैं तीसरा पच्पन में देखें अन्यम लिखित में से कौ कौ सा होगा तो आपशन नंबर ए जो होता है चम एक विश्यषण हां बाकि सभी विश्यषण से हैं यहाँ पर आगे हम लोग देखें छपन में कौन सा विशेशन उपवाक्य है किसमें विशेशन का प्रयोग हुआ है इसे पर पता नहीं तो मैं कहता हूं कि तुम भूपाल जाओ इसमें भी नहीं है लखनौ जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है एक एतिहासिग नगर है कैसा नगर एतिहासिक नगर देखे यहां विशेशन का प्रियोग हुआ है तो option number B हमारा उत्तर हो जाएगा जबकि यहां देखना है मैं station पहुचा तभी train चली गई यहां कोई विशेशन बताने वाला सब्द नहीं है मैं चाहता हूँ कि आप यहीं रहें इसमें भी कोई विशेशन बताने वाला नहीं है तो इसलिए हमारा B हो जाएगा और इसमें विशेशन इतिहासिक है 57 निमलिखित में से विशेश यह विशेशन के देश्टि से एक गलत यूगम है उसे बताना है विशेश और विशेशन देश्टि से वो है जोड़ा जो गलत है उसे हमें बता देना है 47 वाले में तो मेरे भाई यहाँ देख रहे है क्रोध का कुरुध होता है यह क्रोध बिशेस से है इसका बिशेसल कुरुध आसक्ति का आसक्त आकरशन का आकरिष्ट यहां इर्षिया का उपेच्छा दे दिया मेरे भाई यही गड़बड है यहां पर यही गड़बड़ी किया है इर्षिया विसेस से है इसका विसेशन आप कहेंगे तो इर्षियालू हो जाएगा अठावन का देखें भक्त की करूण पुकार शुनकर भक्त वतसल भगवान दयार्ध हो उठे तो वक्त में विशेस्यों की दिश्टी से कौन सा युग में सोदेते हैं यहां ध्यान रखे हैं हमें विशेस पूछा जा रहा है तो भक्त की करूण पुकार कैसा पुकार करूण पुकार यह तो करुण क्या हो गया विशेशन हो गया यह तो यह तो नहीं होगा तो लेकिन हमें विशेश पूछ रहा है तो यहां पुकार हो जाएगा यह कैसा करुण पुकार तो यह हो जाएगा अठावन में हमारा यह तो पुकार हो गया और यहां पर दूसरा हम लोग अगर खोज हो जाएंगे तो option number यहाँ D हो जाएगा अगर यही विशेशन पूछा होता तो करूण और यह भक्त वस्टल हो जाता तो यहाँ पर भगवान और पुकार यही हमारा हो जाएंगे option D में सालों बाद जब उसका प्रवासी पती लोटा इस वाक में कौन सा सब्द विशेशन है तो विशेशन मेरे बाई जो बिशेशन बताता है कैसा पती प्रवासी पती यानि जो देश के बाहर रह रह रहा था तो यहाँ प्रवासी विशेशन हो जाएगा बाजारु सब्द है तो मेरे भाई बाजारु सब्द क्या है यहां पर सारुनामी गुडवाचक क्या हो जाएगा यहां पर यह गुडवाचक विश्रिशन इसमें कोई संख्या का नाम नहीं है तो यहीं होगा, तो यहीं होगा Option Number 2 तो साती हम लोगों ने यह गटना चक्र की जो चौथी प्रेक्टिस सेट थी जनरल हिंदी सामान हिंदी की सेकंड पेपर तो इसको मैंने जो अच्छे से प्रियोग मतलब हम लोग पढ़ लिया है हम लोग अब पांचमी प्रेक्टिस सेट में मिलेंगे तो धन्यवाद हम लोग